हमारा भी शौक था कि मैं भी इस देश में एक बहुत बड़ा सिंगर बनूं और बहुत बड़ा हीरो बनूं, अमिताभ बच्चन बनूं, क्या बनूं। बहुत बड़ा सपना था कि जब तक ये मेरा सांस रहेगा, जब तक ये मेरा गला काम करेगा, जब तक ये बॉडी में ब्लड रहेगा, तब तक अपने बहुजन समाज को जगाने के लिए और आप लोगों के आंदोलन को और आप लोग की विचारधारा को, आप लोग के संघर्ष जीवन को गीत के माध्यम से समाज तक पहुंचाने का काम करूंगा। चाहे इसके लिए भले भूखा रहना पड़ेगा, भले एक रोटी कम खाना पड़ेगा, भले कपड़ा कम पहनना पड़ेगा, लेकिन क्रांति करना नहीं छोड़ेंगे। वो संग
कि जब भारत अपना बिखरा था तब चंद्रगुप्त ने अखंड किया, फिर अपनी कलम के दम पे उसे भीमराव ने बुलंद किया। जब भारत अपना बिखरा था तब चंद्रगुप्त ने अखंड किया, फिर अपनी कलम के दम पे उसे भीमराव ने बुलंद किया।
उस देश के कुर्सी पे अब तो ऐसा ठग है बैठा, उस देश के कुर्सी पे अब तो ऐसा ठग है बैठा, जो देश को ऐसे बेच रहा कि नाम पड़ा विक्रेता। ओ चाय बेचते बेचते अब बन गया देश विक्रेता। Aaya Desh vikreta देखो, aaya desh vikreta, aaya desh vikreta देखो, aaya desh vikreta. तो मान्यवर साहब तुरंत इस चीज को बड़ा गहराई से सोचे कि इसका मतलब हमारा बहुजन समाज दिखवा है, गाना सुनने पर ध्यान देता है। तो मान्यवर कांशीराम साहब जी ने क्या किए कि तुरंत इस बहुजन समाज को हुक्मरान बनाने के लिए एक संगीत का प्रयोग किए। जागृति जत्था, संगीत की जागृति जत्था मंच बनाए और उस जागृति जत्था मंच के माध्यम से पूरे देश में क्रांति करने का प्रयास किए। कोई खजड़ी बजा करके अपनी बात रखा, कोई मोच बना करके काला रंग से, कोई साड़ी पहन करके नाटक कर करके, नुक्कड़ नाटक करके, गाना गा गा करके इस देश में, इस स्टेट, भारत के सबसे बड़ा स्टेट उत्तर प्रदेश में लोग गांव-गांव में खजड़ी बजा करके, नाच के गा के बजा करके और संगीत के माध्यम से बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करने का काम किया और बहुजन समाज पार्टी को प्रथम बार मुख्यमंत्री बहन जी को बनाने का काम ये बहुजन समाज कलाकारों ने किया।
साथियों जय भीम, मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं नेशनल चौपाल। इस वक्त हम लोग मान्यवर कांशीराम साहब के स्मारक स्थल पर मौजूद है लखनऊ में, और यहाँ पर तमाम लोग मान्यवर कांशीराम साहब इनके जयंती के उपलक्ष्य पर नमन करने आ रहे हैं, उन्हें वंदन करने आ रहे हैं। और ऐसे में जिनके माध्यम से जो जो गाना है, जो मिशनरी गाना है, वो इतना प्रचलन में रहा कि तमाम मनुवादी ताकतों को उनके पेट में कहने की खलबली मच गई, ऐसा भी कहना कहीं कहना गलत नहीं होगा। और सीधा हम बातचीत करेंगे हमारे तमाम मिशनरी गायकों से, किस प्रकार वो इस मिशन मूवमेंट के लिए अपना जो संघर्ष है या फिर लगातार वो समाज के लिए काम कर रहे हैं। कहाँ से है, क्या नाम लिखते हैं, आप सभी लोग इनके परिचय से मोहताज तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, बखूबी जानते होंगे इन्हें। सीधी बातचीत करेंगे। सर, क्या बताएंगे आज मान्यवर कांशीराम साहब की जयंती पर?
सबसे पहले आपका जो ये चैनल है नेशनल चौपाल, इसके माध्यम से जितने हमारे मिशनरी साथी देख पा रहे हैं विशाल गाजीपुरी sapna baudh को, सबसे पहले आपको साधुवाद। और परम पूज्य मान्यवर कांशीराम साहब जी के आज जन्मदिन है, उनके जन्मदिन के अवसर पर उनको हम लोग सशक्त नमन करते हैं, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी इस बहुजन समाज को जगाने के लिए और इस देश में बहुजन समाज को हुक्मरान बनाने के लिए पूरा जीवन कुर्बान कर दिया। ऐसे मान्यवर कांशीराम साहब जी के चरणों में हज़ारों बार, करोड़ों बार नमन हम लोग करते हैं। उनको सच्ची जो कि दिल से सम्मान करते हैं और उनको जब तक ये सांसें रहेगी, जब तक हम लोग का गला काम करेगा, तब तक उनके विचारधारा को, उनके संघर्ष जीवन को हम लोग अपने गीत के माध्यम से समाज तक पहुंचाने का काम करते रहेंगे।
कितना आवश्यक मानते हैं कि इस बहुजन मूवमेंट को मिशनरी गायकों की आवश्यकता या फिर मिशन-, मिशनरी जो गाने हैं ये समाज तक के पहुंचना चाहिए?
देखिए सर, जहाँ तक अ, संगीत की जहाँ तक सवाल है, इस बात को मान्यवर कांशीराम साहब जी बहुत ही अच्छे से इसका प्रयोग किए थे। एक बार की बात है कि मान्यवर कांशीराम साहब जी कहीं मीटिंग करने जा रहे थे, तो मीटिंग करने से पहले एक दिन उनकी बात हुई थी कि भाई आपके गांव हम आएंगे कल मीटिंग करने, वहाँ पे कितने लोगों को इकट्ठा कर सकते हो? तो वहाँ के लोगों ने कहा कि हम कम से कम सर तीन से चार सौ लोग इकट्ठा कर लेंगे, आप आइएगा सर। मान्यवर कांशीराम साहब जी गए वहाँ पर, और जब वहाँ पे गए मीटिंग अटेंड करने, तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मात्र तीन से चार लोग वहाँ पे थे। तो मान्यवर कांशीराम साहब जी कहे कि अरे भाई, आप लोगों ने तो कहा था कि हम तीन से चार सौ लोग इकट्ठा कर लेंगे, ये तीन से चार लोग भी नहीं दिख रहे हो, कहाँ लोग चले गए? तो वहाँ के लोग बड़ा सरल स्वभाव में बोले कि साहब क्या बताया जाए, बगल वाले गांव में नाच आ गया है, बगल वाले गांव में गाना बजाना चल रहा है, वहीं पे सब हमारे गांव के लोग चले गए हैं नाच देखने के लिए। तो मान्यवर साहब तुरंत इस चीज़ को बड़ा गहराई से सोचे कि इसका मतलब हमारा बहुजन समाज नच दिखवा है, गाना सुनने पर ध्यान देता है। तो मान्यवर कांशीराम साहब जी ने क्या किए कि तुरंत इस बहुजन समाज को हुक्मरान बनाने के लिए एक संगीत का प्रयोग किए। जागृति जत्था, संगीत की जागृति जत्था मंच बनाए और उस जागृति जत्था मंच के माध्यम से पूरे देश में क्रांति करने का प्रयास किए। और उत्तर प्रदेश में कोई खजड़ी बजा करके अपनी बात रखा, कोई मोछ बना करके काला रंग से, कोई साड़ी पहन करके नाटक कर कर के, नुक्कड़ नाटक करके, गाना गा गा करके इस देश में, इस स्टेट, भारत के सबसे बड़ा स्टेट उत्तर प्रदेश में लोग गांव-गांव में खजड़ी बजा करके, नाच के, गा के, बजा करके और संगीत के माध्यम से बहुजन समाज पार्टी को मजबूत करने का काम किया और बहुजन समाज पार्टी को प्रथम बार मुख्यमंत्री बहन जी को बनाने का काम ये बहुजन समाज कलाकारों ने किया। और जैसे मान्यवर का-, कांशीराम साहब जब देखे कि हमारी सरकार बन गई तो जिन लोगों ने अपने समय में खजड़ी बजा करके, साड़ी पहन करके, काजल लगा के काम किए पार्टी को मजबूत करने के लिए, उन उन कलाकारों को मान्यवर कांशीराम साहब बड़े पैमाने पर सम्मान किए। और आप सभी लोग जानते हैं, किसी को मंत्री बनाए, किसी को कुछ बनाए, किसी को भत्ता दिए, तमाम चीज़ें हैं, वो सब लोग जानते हैं।
आपका सबसे प्रचलन में जो गाना रहा देश विक्रेता, जो कि पूरे देश और दुनिया के अंदर में बहुत ज़्यादा सुना गया और हम भी उसी गाने से आपको पहचानते हैं, तमाम लोग आपको उस गाने से पहचानते हैं। मैं चाहूँगा कि तमाम दर्शकों को फिर से एक बार दो लाइनें उसके आप दोहरा दीजिए, जिसके कारण मैं मानता हूँ वो सिग्नेचर गाना है आपके लिए।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। वो गाना था, चूँकि आप जानते ही हैं उस गीत को पूरा देश के लोगों ने आवाज़ को बुलंद किया और मैं अपने आप को बहुत ही काफ़ी गर्व महसूस करता हूँ कि जो हमारा आवाज़ था, जो हमारी आवाज़ है, कहीं ना कहीं सही दिशा में हमने प्रयोग किया और उस आवाज़ के लोग ने, उस आवाज़ को हमारे बहुजन समाज के लोगों ने बड़े पैमाने पे उसको ऊंचा करने का काम किया। तो मैडम सपना जी का पहले है।
सबसे पहले आप सभी मिशनरी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम। आज बहुत ही बढ़िया दिन है, अच्छा दिन है आज का दिन, क्योंकि आज हमारे महानायक का जन्म हुआ था, यानी मान्यवर कांशीराम साहब जी का जन्म हुआ था। और आइए वो जो गाना आप डिमांड कर रहे हैं उसको सुनाते हैं हम कि जब भारत अपना बिखरा था तब चंद्रगुप्त ने अखंड किया, फिर अपनी कलम के दम पे उसे भीमराव ने बुलंद किया। जब भारत अपना बिखरा था तब चंद्रगुप्त ने अखंड किया, फिर अपनी कलम के दम पे उसे भीमराव ने बुलंद किया।
उस देश के कुर्सी पे अब तो ऐसा ठग है बैठा, उस देश के कुर्सी पे अब तो ऐसा ठग है बैठा, जो देश को ऐसे बेच रहा कि नाम पड़ा विक्रेता, ओ चाय बेचते बेचते अब बन गया देश विक्रेता। Aaya Desh vikreta देखो, aaya desh vikreta, aaya desh vikreta देखो, aaya desh vikreta.
और आगे था कि काला धन लाऊँगा कह के भारत का कोष भी साफ किया, श्रमिकों को भूखे मार रहा, धनिकों का कर्ज भी माफ किया, धनिकों का कर्ज भी माफ किया।
हो हो काला धन लाऊँगा कह के भारत का कोष भी साफ किया, श्रमिकों को भूखे मार रहा, धनिकों का कर्ज भी माफ किया, धनिकों का कर्ज भी माफ किया। लाखों का सूट पहन के भी खुद को फकीर है कहता, लाखों का सूट पहन के भी खुद को फकीर है कहता, जो देश को ऐसे बेच रहा कि नाम पड़ा विक्रेता, ओ चाय बेचते बेचते अब बन गया देश विक्रेता। Aaya Desh vikreta देखो, Aaya Desh vikreta, Aaya Desh vikreta देखो, Aaya Desh vikreta. आगे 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 ट्विटर पर सुन सकते हैं।
बाकी आप यूट्यूब पे सुन सकते हैं।
हाँ
तो यहाँ पर हमने ये जिस गाने को अ, अ, सुना, जिस गाने के बदौलत तमाम हमारे इन मिशनरी गायक को अपनी एक पहचान मिली। लेकिन एक सवाल हर बार निकल कर आता है, जब आपकी आवाज़ में वो बुलंदी है तो आपको क्यों ये नहीं लगा कि आप बॉलीवुड इन सारी चीज़ों के पीछे भी या फिर वहाँ पर भी अपने एक आजमा सकते, ट्राई ज़रूर कर सकते?
देखिए सर, आवाज़ किसी की मोहताज नहीं है, आवाज़ जिसको मिला है उसको जहाँ चाहे वहाँ प्रयोग कर सकता है। मुझे भी बहुत बड़ा शौक था कि मैं चूँकि बहुत ही ऐसे जगह से उठ के काम कर रहा हूँ, तो आप सभी लोग जानते होंगे कि हमारा भी शौक था कि मैं भी इस देश में एक बहुत बड़ा सिंगर बनूँ और बहुत बड़ा हीरो बनूँ, अमिताभ बच्चन बनूँ, क्या बनूँ। बहुत बड़ा सपना था कि बहुत बड़ा पैसा कमाना है, घर बनाना है, गाड़ी लेना है, तमाम कामें करना है। लेकिन जब अपने बहुजन महापुरुषों के आंदोलन को मैंने 2013 में पढ़ा और अपने जो बीएचयू के प्रोफेसर थे लोग और हमारे एक श्री गुरु रविदास जी महाराज जी के विद्यालय के प्रबंधक साहब थे, उन्होंने मेरे आवाज़ को सुना। उन्होंने कहा कि विशाल जी आप अमिताभ बच्चन बनोगे तो क्या कर लोगे, अमिताभ बच्चन बन के क्या कर लिया बताओ। हमने कहा कि सर वो तो बहुत बड़ा आदमी बन गए अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन बन जाऊंगा तो बहुत बड़ा बंगला हो जाएगा, बहुत बड़ा सब कुछ हो जाएगा। बोले कि वो तो ठीक है, लेकिन आप समाज के लिए क्या कर सकते हो? तो हमने कहा कि सर आप बताइए क्या हो सकता है। उन्होंने कहा कि जब मान्यवर कांशीराम साहब क्लास वन की नौकरी छोड़ करके और इस समाज में वो मान्यवर कांशीराम साहब का पेन का उदाहरण दिया सबसे पहले हमको। फिर उन्होंने वो नौकरी छोड़ा, उसकी बात बताए, दीना भाना साहब की बात बताए। उसके बाद माता सावित्रीबाई फुले के बारे में बताए कि उनके ऊपर कीचड़ कंकड़ फेंका गया, लेकिन उन्होंने कदम पीछे नहीं हटाई, समाज को जागरूक करने के लिए हमेशा कदम को आगे बढ़ाते रहे। और बताया कि बाबा साहेब की बात बताया कि बाबा साहेब किस प्रकार से वो पढ़ाई किए, कैसे उनको प्रताड़ित किया गया, कैसे उनके साथ जो छुआछूत हुआ, वो ब्रेड का टुकड़ा खा करके 18 घंटा जाग के पढ़ाई करते थे, उनके सामने उनका बेटा मर गया, पैसा नहीं था दवा के लिए, कफन के लिए पैसा नहीं था। ये सब बातें जब मुझे एक मंथ तक बताए, कम से कम एक मंथ लग गया था उनको बताने में। जब ये बात मुझे जब मिला कैडर के माध्यम से, तो उसी समय हमने संकल्प लिया और हमारा जो सपना था अमिताभ बच्चन बनने का, चाहे जो भी बहुत बड़ा गायक बनने का, हीरो बनने का, वो सपना उसी दिन मेरा क्लोज हो गया, टूट गया, फूट गया, उसको मैं बंद कर दिया वहीं पर। वहाँ से मेरे अंदर एक ऊर्जा आई अपने बहुजन महापुरुषों के लिए। हम अपने एक वाराणसी के कचहरी पे मेरा प्रोग्राम लगा, वहाँ पर हमने गाना गाया, वहाँ का जो फर्स्ट सम्मान पत्र था मुझे मिला। उसके बाद बीएचयू के जो उडप्पा हॉल है, वहाँ पर मेरा कार्यक्रम हुआ रविदास जी महाराज जी का, वहाँ पर मुझे प्रथम सम्मान मिला। तो मुझे लगा कि जो मैं काम कर रहा हूँ सच में ये तो बड़ा अच्छा काम है। उसके बाद मैं प्रोग्राम के बाद लोग मुझे सम्मान किए मंच पे, और सम्मान के बाद जब बाहर निकला तो महापुरुषों का फ़ोटो बिक रहा था, वहाँ से फ़ोटो लिया और ले जाकर कमरे में अपने लगा दिया। और कमरे में लगाने के बाद कहा कि बाबा साहेब मान्यवर कांशीराम साहब, तथागत गौतम बुद्ध जी, बाबा साहेब ज्योतिबा फुले और माता सावित्रीबाई फुले, कम से कम आठ दस महापुरुषों का मैंने फ़ोटो लगाया। और ये भी मुझे बताया गया कि विशाल जी, बहन जी अपने समाज में, अपने समाज को मजबूत करने के लिए वो डीएम बनना चाहती थी और I S P C S का तैयारी करती थी, लेकिन उनको मान्यवर साहब मिले तो उनको ये बात बताए वो कि तुम अगर ये बनेंगे, आप डीएम बनेंगे, चाहे जो भी बनेंगी, तो बस एक ही ज़िला को आप सम्मान कर सकती हैं, लेकिन जब आप, आपको ऐसा पावर मिले कि आपके आगे पीछे डीएम घूमेंगे तो कैसा रहेगा। ये बात जब मुझे समझ में आया तो साथियों मैंने अपने प्रोग्राम के बाहर निकले और महापुरुषों का फ़ोटो लिया और लेने के बाद अपने घर पे कमरा पे गया और वही कमरे पे लगा दिया सजा करके। और हमने रात में संकल्प लिया साढ़े दस बजे के आसपास, फ़ोटो लगा करके अपने बहुजन महापुरुषों के फ़ोटो के सामने संकल्प लिया कि बाबा साहेब मैं तो आपको देखा नहीं, मान्यवर साहब मैं आपको एक बार छोटा सा कार्यक्रम था दो हज़ार एक में कि दो में वाराणसी में जो पालकी आई थी रविदास जी महाराज जी की, उसी में बहुत दूर से देखे थे मान्यवर साहब को। बाबा साहेब मान्यवर कांशीराम साहब, ज्योतिबा फुले, माता सावित्रीबाई फुले, आप जैसे लोग महापुरुष हैं, आप लोगों ने हमारे समाज को जगाने के लिए, मान सम्मान दिलाने के लिए, हुक्मरान बनाने के लिए पूरा जीवन कुर्बान कर दिए। मैं तो आप लोग के चरण के धूल के भी बराबर नहीं हूँ, लेकिन ये एक बात है कि जब तक ये मेरा सांस रहेगा, जब तक ये मेरा गला काम करेगा, जब तक ये बॉडी में ब्लड रहेगा, तब तक अपने बहुजन समाज को जगाने के लिए और आप लोगों के आंदोलन को और आप लोग की विचारधारा को, आप लोग के संघर्ष जीवन को गीत के माध्यम से समाज तक पहुंचाने का काम करूंगा। चाहे इसके लिए भले भूखा रहना पड़ेगा, भले एक रोटी कम खाना पड़ेगा, भले कपड़ा कम पहनना पड़ेगा, लेकिन क्रांति करना नहीं छोड़ेंगे। वो संकल्प हमने लिया उसी रात में। उसके बाद मैं काम करना शुरू किया, दिल्ली रिकॉर्डिंग कराया, मुंबई रिकॉर्डिंग कराया, फिर वाराणसी में रिकॉर्डिंग कराया। 2016 में मैडम sapna baudh से मुलाकात हुई, हम लोग की शादी हुई। जब शादी हुई तो हम लोग की जो जोड़ी पूरे दुनिया के लोगों ने पसंद किया, बहुत सारे गाने हम लोग लॉन्च किए। उसके बाद निजीकरण का जो मामला चल रहा था दो ढाई साल पहले, तो भाई तमाम लोगों ने निजीकरण का विरोध किया। हम लोग एक सामाजिक कलाकार होने के नाते हमने कहा कि भाई एक सामाजिक कलाकार हम लोग हैं और बाबा साहब आर्टिकल 19 में जो हमको अधिकार दिए हैं, अभिव्यक्ति की आज़ादी, हम भाषण के माध्यम से अपनी बात रख सकते हैं, कविता के माध्यम से बात रख सकते हैं, गाना के माध्यम से बात रख सकते हैं। तो तमाम लोगों ने निजीकरण का विरोध किया और हमने अपने गाना के माध्यम से चार गाना रिकॉर्डिंग कराया था। पहला गाना था निजीकरण धोखा है, और दूसरा गाना था एक था हिटलर एक है जुटलर, तीसरा गाना था aaya desh vikreta, और चौथा गाना था कहाँ न्याय पाओगे बहुजन। ये चार गाना ने पूरे देश के लोगों को पसंद आया। उसमें से एक गाना काफ़ी वायरल हुआ, आप लोग, अ, जो बता रहे थे aaya desh vikreta.
मैं चाहूँगा कि कांशीराम साहब की जयंती पर आज हम लोग बातचीत कर रहे हैं, उनको लेकर कोई अगर आपके पास में गाना होगा तो ज़रूर दो लाइनें।
हाँ बिल्कुल। तो वो उसमें से जो aaya desh vikreta गाना मैं भी आपको सुनाऊंगा, वो गाना जब पूरे देश के लोगों को पसंद आया तो कहीं ना कहीं मुझे लगा कि मेरा जो कार्य है एक सही दिशा में कार्य मेरा जा रहा है। लेकिन कुछ चंद चालाकों को पसंद नहीं आया, उन लोगों ने मेरे ऊपर काफ़ी, उम, परेशान किया है, सब लोग जानते हैं। लेकिन फिर भी मैंने अपने कदम को पीछे नहीं हटाया गया। मैं ढाई साल से ऊपर हो गया, गाजीपुर बहुत कम जा पाता हूँ। अब कैसे रहता हूँ, कहाँ रहता हूँ, अब हम उसको हम अपने आप से महसूस करता हूँ और उसको बचा कर रखता हूँ, क्योंकि उन लोगों ने मेरे पर कई सारे मुकदमे किए, एक एक जिले से तीन तीन मुकदमा लोगों ने किया है, और वर-, लखनऊ से भी किए हैं, वाराणसी से किए हैं, गाजीपुर से है, लेकिन सब कुछ चार्जशीट न्यायालय में आ गया। मैं बेल भी पा गया हूँ हर जगह से। और उन लोगों के ऊपर जो मैं मुकदमा कर रखा था उसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई अभी तक, बस जैसे ठंडा बस्तर में रखा गया। लेकिन मैं लगातार इस बात को कह रहा हूँ कि ना संघर्ष से ना मुश्किल है तो क्या मज़ा है जीने में। vishalgajipuri sapnabaudh को बहुत लोगों ने दबाने का प्रयास किया, स्टूडियो में जलाया, लोगों ने चाहा कि नीचे कर दूँ, लेकिन सच्चाई है कि जिस चीज़ को जितना दबाएंगे उतना ही निखर के सामने आता है। पूरा देश के लोगों ने, हमारे बहुजन समाज के लोगों ने vishalgajipuri sapnabaudh को लाइक किए, पसंद किए और अपने पलकों पर बैठा कर रखते हैं। जैसे जो जिसका प्रिय होता है उसको पलकों बैठाते हैं, वैसे vishalgajipuri सपना इस भारत देश के बहुजन समाज का प्रिय हम लोग हैं। तो पूरा देश के लोगों ने समर्थन में हमारे हैं खड़े हुए और पूरा देश के लोग साथ दे रहे हैं। तो मैं इस बात को लगातार कह रहा हूँ कि ना संघर्ष से ना मुश्किलें तो क्या मज़ा है जीने में, ना संघर्ष से ना मुश्किलें तो क्या मज़ा है जीने में, और आंधी तूफान थम जाएगी जब लक्ष्य रहेगा सीने में। अपने बहुजन समाज के लिए मैं लगातार मरते रहूँगा, जब तक मेरा गला काम करेगा तब तक अपने समाज के लिए गला समर्पित है और जान समर्पित है। मान्यवर साहब के लिए कहना है कि कारवां बाबा साहेब के अब एक पल ना ठहरी। जो मान्यवर साहब का जो सपना था कि बाबा साहब कारवां को कभी ठहरने नहीं देना है, तो मान्यवर साहब का ये बात है कि कारवां बाबा साहेब के अब एक पल ना ठहरी, हे बहुजन झंडा पंचशील लहरी, हे बहुजन झंडा पंचशील लहरी। कांशीराम के अधूरे सपने मिलकर हमें सजाना है, निज समाज में रहे न अबला शासक बन के दिखाना है। संत कबीर का मिशन मनौता कहते बात खरी, संत कबीर का मिशन मनौता कहते बात खरी, हे बहुजन झंडा पंचशील लहरी, हे बहुजन झंडा पंचशील लहरी।
और हमने अभी काफ़ी सारे तो यहाँ पर गाने बातचीत तो की, इसी के साथ साथ मैं चाहूँगा कि इस देश के अंदर में त-, तमाम जो, अ, विचारधाराएं चल रही, इसके तौर पर हम देखें हिंदू राष्ट्र की, राम राज की लगातार बातचीत चल रही है। ऐसे में बहुजन समाज किस प्रकार इन तमाम संघर्षों जूझ, जूझ रहा है, ऐसे में बहुजन गायक का अपने इस, अ, जो बेबाकी से सारी बातों को रखना कितना मुश्किल मानते हैं आप?
देखिए सर, अ, कहा जाता है कि सच्चाई कभी छुट छुप नहीं सकती है। हमारे महापुरुषों को किस प्रकार छल कपट से मारा गया, उसको किस तरह से उसको छुपा करके जश्न मनाया गया, ये समाज के सब लोग जानते हैं। चाहे हमारे स-, सदगुरु रविदास जी महाराज जी हो गए तब, चाहे बाबा साहब हो गए, या तो, अ, आपके बीच में होलिका जो हमारी बुआ थी, बहन थी, उनके बारे में ये जो सच्चाई है, इसको पढ़ने के बाद हमारे समाज के लोग जागरूक हो रहे हैं। उन लोगों ने अंधविश्वास फैलाने का प्रयास किया। आ, हम जैसे गायक कलाकारों ने ये उसमें एक और मेरा कहना है कि जिस प्रकार से ये जो, अ, मनुवादी कहा जाए या पखंडवादी कहा जाए या ब्राह्मणवादी कहा जाए, इन जो गायक कलाकार हैं उन लोगों ने हमारे बहुजन समाज को सीरियल दिखा दिखा करके और गाना बना बना करके, नाटक बना बना करके समाज को अंधविश्वास में लेकर जा रहे हैं। तो उसी प्रकार से हम लोगों ने भी संकल्प लिया है कि जिस प्रकार से वो लोग हमारे समाज को नाटक दिखा के, फिल्म दिखा के और गाना बना करके और कथा कह करके ये समाज को अंधविश्वास में लेके जा रहे हैं, उससे कहीं बड़े पैमाने पे हम लोग काम करेंगे कि हम लोग भी गाना बना करके महापुरुषों पर, हम लोग भी फिल्म बना करके बहुजन महापुरुषों पर, हम लोग भी जो है कि कविता बना करके बौद्ध महापुरुषों पर, बहुजन महापुरुषों पर, उसी अंधविश्वास से प्रकाश की तरफ लेकर जाएंगे। उनका काम है अंधविश्वास फैलाना और हमारा काम है अंधविश्वास से बाहर लेकर जाना।
आपसे एक मैं सवाल करना चाहूँगा, एक महिला होने के नाते कितना मुश्किल होता है कि समाज के बीच में जाना या फिर इस तरीके के गाने ब-, गाने बनाना जिसके कारण समाज के अंदर में एक दिशा मिले, लेकिन मनुवादी उस तमाम गा-, गानों के माध्यम से उनमें पेट में खलबली मच जाती, ये भी कहना कहीं कहना गलत नहीं होगा। क्या बताएं?
अभी विशाल सर बोले हैं कि होलिका को जलाया गया, तो पहले की थी होलिका, उनको जलाया गया, ज़बरदस्ती मारा गया, ठीक है। लेकिन इस ज़माने में देखिए बहन जी एक उदाहरण हैं। तो आजकल हम बहन जी, हम सारी महिलाएं बहन जी से प्रेरणा लेते हैं। माता सावित्री बाई फुले हो गई, उनसे प्रेरणा लेकर और कहीं ना कहीं ये काम कर रहे हैं, तो हमारी बहुजन जो महिला महापुरुष हैं उन्हीं सभी लोगों की देन है। और कहते हैं कि जो अभी शायरी बोले थे उसी पे कहना है मेरा भी एक शायरी है कि आसमान में तारे ना हो वो चांद अधूरे लगते हैं, आसमान में तारे ना हो वो चांद अधूरे लगते हैं, और किसी भी मिशन में महिलाएं ना हो वो मिशन अधूरा लगता है। तो हर मिशन में चाहे गाना हो या स्पीच हो, अगर महिला उसमें नहीं है तो ये सब बेकार है। और आप लोग जानते हैं बहन जी हमारी प्रेरणा है और हम उनसे सीख लेते हैं। और हर एक महिला उत्तर प्रदेश की जो भी महिलाएं हैं और कहीं की भी महिलाएं हैं, वो हर कोई बहन जी बनना चाहती हैं।
आखिर में जाते-जाते मैं ये सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा या फिर मैं ये भी कह-, ब-, कहना चाहता हूँ कि अभी जो रिसेंटली आपने जो भी गाना बनाया होगा या फिर आप जो आने अभी रिलीज़ करने वाले होंगे, उसके अगर दो लाइनें आप, अ, दर्शकों को हमारे बता दें तो एक अच्छा चीज़ होगा, आपके लिए भी अच्छा मैसेज है।
एक छोटा सा सॉन्ग है, अभी देश हित में है कि हम लोग आज़ादी मनाते हैं, लेकिन आज़ादी कैसे इस गाने में आप लोग को समझ में आ जाएगा और हमको क्या करना है। अब की बरस आज़ादी ऐसे चलो मनाएं, अब की बरस आज़ादी ऐसे चलो मनाएं, ऐसे चलो मनाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं। अब की बरस आज़ादी ऐसे चलो मनाएं, ऐसे चलो मनाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं, किसी प्यासे को पिलाएं, किसी रोते को हंसाएं। फुर्सत यहाँ किसे की औरों के लिए सोचे, करुणा नजर से झांके, ना आंसू कोई पोछे, ना आंसू कोई पोछे, ना आंसू कोई पोछे। नफरत की बह बहरी हुई मानवता का पहिया चलो हिलाएं, ठहरी हुई मानवता का पहिया चलो हिलाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं।
ये देश है हमारा, सब अपने देशवासी, फिर क्यों कोई बिहारी, फिर क्यों कोई मद्रासी, फिर क्यों कोई मद्रासी। ये देश है हमारा, सब अपने देशवासी, फिर क्यों कोई बिहारी, फिर क्यों कोई मद्रासी। नफरत की आंधियों से अपना वतन बचाएं, हो हो हो, नफरत की आंधियों से अपना वतन बचाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं, धन की तलब में मन का भंवरा रहे न प्यासा, जिम्मेदारियों तले ना दब जाए मन की आशा, दब जाए मन की आशा। हो धन की तलब में मन का भंवरा रहे ना प्यासा, जिम्मेदारियों तले ना दब जाए मन की आशा। ओ नफरत की आंधियों से अपना वतन बचाएं, हो हो हो, नफरत की आंधियों से अपना वतन बचाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं, किसी भूखे को खिलाएं, किसी रोते को हंसाएं। क्योंकि क्योंकि मुझे फिक्र नहीं कि उस ताज का क्या होगा, मुझे मुझे फिक्र नहीं कि उस ताज का क्या होगा, मुझे फिक्र है कि परिवर्तन के आगाज का क्या होगा। अगर आप जैसे पढ़े लिखे लोग अगर पेट के पुजारी बन गए तो ये मेरे पीछे मेरा समाज का क्या होगा, मेरे पीछे मेरा समाज क्या होगा। धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हमने यहाँ पर सीधी बातचीत की विशाल गाजीपुरी और sapna baudh, जिन्होंने जिस प्रकार अपने गानों के माध्यम से लगातार और समाज के अंदर में जनजागृति करने का काम कर रहे हैं, मिशन मूवमेंट को मंजिल मुकाम तक के पहुँचाने के लिए लगातार बने हुए हैं। इस पूरी बातचीत को लेकर क्या आपका मानना है, क्या आपकी सोच है, आपके कमेंट बॉक्स में आपके विचार ज़रूर लिखें। बने रहे नेशनल चौपाल के साथ। तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।